हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आपको लेसन फोर का दूसरा टॉपिक है अभिप्रेरणा की तकनीकें, उसके बारे में बताऊंगी। तकनीकें क्या होती है? दो प्रकार की होती है, वित्तीय तकनीकें और अवित्तीय तकनीकें। कर्मचारी अभिप्रेरणा में वित्तीय तकनीकों का बहुत महत्वपूर्ण स्थान होता है, क्योंकि वित्तीय तकनीकों का संबंध किससे होता है? मुद्रा से या आर्थिक अभिप्रेरण से होता है। ये आप जानते हैं कि मनुष्य की जो आधारभूत आवश्यकताएं है ना, वो और सामाजिक आवश्यकताएं और विलासिता की आवश्यकताएं, सबकी पूर्ति किससे होती है? वित्त से होती है, पैसे से होती है। इसलिए वित्तीय तकनीकों का बहुत महत्वपूर्ण स्थान होता है। अब वित्तीय तकनीकों में क्या क्या आता है? जैसे उच्च वेतन है, वेतन वृद्धि है, बोनस है, लाभों में हिस्सेदारी है, पेंशन है, ग्रेच्युटी है, बीमा है, भविष्य निधि अंशदान है, विशेष वेतन वृद्धि है, ये सारी इसमें शामिल किए जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट टॉपिक है इसका अवित्तीय तकनीकें। अवित्तीय तकनीकों का धन या मुद्रा से कोई संबंध नहीं होता है। ये तकनीकें मनोवैज्ञानिक होती है जो व्यक्ति की भावनाओं, इच्छाओं को पूरा करने में सहायक होती है। अवित्तीय तकनीकें भी व्यक्तिक और सामूहिक दो प्रकार की हो सकती है। व्यक्तिक अवित्तीय तकनीक में व्यक्तिगत संपर्क है, पदोन्नति है, विकास के अवसर है, कार्य विस्तार है आदि को शामिल किया जाता है। और सामूहिक अवित्तीय तकनीकों में समूह चर्चा, सहभागिता, सम्मेलन, सभाएं, सामूहिक प्रशिक्षण आदि को शामिल किया जाता है। अब हम जो ये वित्तीय तकनीक है ना, उनके बारे में पढ़ेंगे। उसमें सबसे पहला आता है पद एवं सेवा सुरक्षा। पद एवं सेवा सुरक्षा का मतलब जो आपको काम में पद मिला हुआ है और जो आपको सेवा करने का जो अवसर मिला हुआ है उसमें सुरक्षा होनी चाहिए। सुरक्षा का मतलब ये होता है कि उसमें ये ऐसा नहीं हो कि आपको नौकरी में कोई स्थायित्व नहीं, कभी भी हटाया जाए, है ना, तभी या तो इसमें क्या होता है, कर्मचारी के मन में जो है हमेशा चिंता लगी रहती है। तो कर्मचारी को हम जो है सुरक्षा देते हैं सेवा के बारे में कि आपको इतने समय के लिए रखा गया है, जो भी है मतलब फिक्स हो जाना चाहिए, ठीक है ना। कर्मचारी को निरंतर स्थायी रूप से कार्य उपलब्ध कराकर उन्हें सेवा सुरक्षा प्रदान की जाती है। सेवा सुरक्षा प्रदान करने से कर्मचारी छटनी, सेवा मुक्ति आदि की जोखिम से क्या हो जाता है, मुक्त हो जाता है और उसे अभिप्रेरित किया जाना सरल हो जाता है। इस प्रकार से कर्मचारी उच्च पदों को भी प्राप्त करना चाहता है, है ना, वर्तमान पद को बनाए रखना चाहता है और उच्च पदों को प्राप्त करना चाहता है, ठीक है ना, कि मतलब प्रमोशन जो है वो भी चाहता है, ठीक है ना। तो इस इस प्रकार से जो है उसके पद को बनाए रखने या उच्च पदों को जो प्राप्त करना चाहता है, इस प्रकार की सुविधा उसको देकर भी अभिप्रेरित किया जा सकता है।
दूसरा है प्रशंसा एवं सम्मान। कर्मचारी द्वारा अपने उत्तरदायित्व को सफलतापूर्वक निश्चित समय में पूरा करने के लिए उसे जो है सार्वजनिक रूप में प्रशंसा भी की जानी चाहिए और उपयुक्त अवसरों पर उसका सम्मान भी किया जाना चाहिए, क्योंकि कर्मचारी की प्रशंसा और सम्मान करने से क्या होता है, उसका आत्मविश्वास, मनोबल बढ़ता है है ना? जैसे कर्मचारी को अच्छा काम किया तो उसको शाबाशी दो, धन्यवाद दो, जो भी है, या प्रमाण पत्र वगैरह दे करके उसको सम्मानित किया जा सकता है, जिससे व्यक्ति क्या होता है, अभिप्रेरित होता है। तीसरा है प्रबंध में सहभागिता। कर्मचारी को संस्था के महत्वपूर्ण लक्ष्यों, व्यूह रचनाओं, नीति निर्धारण में, निर्णयों में भागीदार बनाकर भी हम अभिप्रेरित कर सकते हैं। जैसे इसका मतलब ये होता है, जब प्रबंध की, प्रबंधक जो प्रबंध करते हैं ना, तो प्रबंध में क्या होता है, कुछ निर्णय लेते हैं ऐसे, है ना, तो उन निर्णयों में जो है कर्मचारी को भी शामिल करना चाहिए, ये कर्मचारी के प्रतिनिधित्व को भी सम्मिलित किया जाना चाहिए। इससे क्या होता है कि उसके मन में जो है अपनत्व की भावना आती है और निर्णयों में वो भी सहभागी रहेगा, तो निर्णय क्या है आसानी से लागू भी किए जा सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है प्रभावी नेतृत्व एवं पर्यवेक्षण। अच्छा नेतृत्व यानी लीडरशिप संस्था में मानव के प्रति सम्मानजनक दृष्टिकोण और उसकी समस्याओं के समाधान में रुचि और निरीक्षण कार्य में उसके साथ सद्व्यवहार करता है, जिससे श्रम संबंधों में मधुरता आती है। यानी लीडरशिप जो होता है ना, लीडर जो होता है ना, वो उसका व्यवहार जो वो काम करता है तो वो बहुत मायने रखता है, है ना, जिससे क्या अच्छे संबंध स्थापित होते हैं श्रमिकों के। अच्छा नेतृत्व कर्मचारी में कार्य के प्रति रुचि जागृत करता है। कर्मचारी अभिप्रेरण में पर्यवेक्षण यानी सुपरविजन की भी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका होती है। एक अच्छा पर्यवेक्षक अपने मानवीय व्यवहार एवं व्यवहारिक सहयोगात्मक पर्यवेक्षण करके कर्मचारियों के साथ अनौपचारिक संबंधों का निर्माण भी कर लेता है। कहने का मतलब है जो पर्यवेक्षक होता है ना, जो सुपरविजन करते हैं काम का कि काम कैसे हो रहा है, तो क्या है कई बार वो पर्यवेक्षण करते समय जो कर्मचारियों के साथ अच्छा व्यवहार करता है, उनकी कोई अगर कमियां हैं, गलतियां हैं, तो उसको प्रेम से अच्छे से बताना उसको, ताकि इससे भी क्या है कर्मचारियों के मन में जो है अच्छी भावना आती है और वो, वो अच्छा और मन लगा के कार्य करते हैं। नेक्स्ट है अधिकार प्रत्यायोजन। किसी भी कर्मचारी को जब हम उत्तरदायित्व सौंपते हैं, कोई काम सौंपते हैं, तो दायित्व सौंपते समय उसको अधिकार भी दिए जाने चाहिए। तो उच्च अधिकारी अपने अधीनस्थों को अधिकारों को बांटकर या प्रत्यायोजित करके उन्हें अभिप्रेरित कर सकता है और अधिकार प्रत्यायोजन से कर्मचारी में विश्वास जागृत होता है और उन्हें कार्य करने की भावना को प्रोत्साहन मिलता है और अधीनस्थों की जो कार्य क्षमता है उसमें भी वृद्धि होती है। नेक्स्ट पॉइंट है कार्य विस्तार एवं कार्य परिवर्तन। कर्मचारी को अभिप्रेरित करने के लिए कार्य विस्तार और कार्य परिवर्तन भी एक उपयोगी उपाय है। एक व्यक्ति को कार्य सौंपने के बजाय समूह को कई कार्य सौंप दिए जाते हैं।
यानी एक व्यक्ति को एक काम नहीं, इसकी बजाय कि क्या करना, समूह को सौंप देना कई काम, जिससे कार्य संपादन के दौरान सामाजिक संबंधों की स्थापना भी कर लेते हैं। यानी ग्रुप में अगर काम सौंपोगे तो मिलजुल के जो है उस काम को पूरा करने का प्रयास करेंगे, उनके आपस में संबंध भी अच्छे होंगे। और कार्य परिवर्तन में कर्मचारी को एक निश्चित समय अंतराल के बाद में उसके कार्य में परिवर्तन जो है किया जाता है। इसका कारण क्या है? क्योंकि एक ही कार्य जब बार वो करता है ना तो क्या होता है, कई बार कार्य में जो है वो जैसे निराशा के वो या आप जैसे निरस्ता जैसे ना वो आ जाती है उसके अंदर, तो कई बार उसके कार्य में परिवर्तन भी कर दिया जाता है, जिससे वो उसका जो है अनुभव भी बढ़ता है और मनोवैज्ञानिक विकास भी होता है। समूह चर्चा। समूह चर्चा में क्या होता है, कर्मचारी के एक विशेष वर्ग या समूह के साथ सामयिक विषय पर विचार मंथन किया जाता है और सभी कर्मचारी अपने अपने विचार रखते हैं और अन्य व्यक्तियों के विचारों को भी जानने का मौका मिलता है। इससे क्या होता है, ग्रुप डिस्कशन सुना होगा ना आपने, तो ग्रुप के सामने कोई समस्या रख दी है ना, फिर डिस्कशन किया जाता है, सब अपने अपने विचार रखते हैं। इससे क्या होता है, हमें कई विचार सुनने को मिलते हैं, अच्छे विचारों का सम्मान भी होता है। इससे क्या होता है, कर्मचारी में आत्मविश्वास और मनोबल में भी वृद्धि होती है। नेक्स्ट है विकास के अवसर। कर्मचारियों की योग्यता एवं कौशल विकास के लिए उन्हें पर्याप्त अवसर प्रदान किए करके अभिप्रेरित किया जा सकता है। इसके लिए संस्था द्वारा कर्मचारियों को शिक्षण और प्रशिक्षण की भी व्यवस्था की जानी चाहिए ताकि उनका विकास यानी शिक्षण प्रशिक्षण के द्वारा भी कर्मचारियों का विकास किया जा सकता है। नेक्स्ट पॉइंट है प्रतिस्पर्धा एवं चुनौतियाँ। संस्थान में बहुत से कर्मचारी योग्य और दक्ष होने के बावजूद भी पूर्ण मनोवेग से काम नहीं करते, ठीक है ना, क्योंकि ऐसे कर्मचारियों को अभिप्रेरित करने के लिए स्वस्थ प्रतिस्पर्धा का भी क्या किया जाना चाहिए, आयोजन किया जाना चाहिए। कर्मचारी संस्था के पूर्व रिकॉर्ड्स को तोड़कर नया रिकॉर्ड बनाने के लिए जी जान लगा देते हैं, यानी रिकॉर्ड बनाना है ना। इसके लिए क्या होता है, कर्मचारी में कंपटीशन भी करवाना चाहिए कि कौन कितना मतलब जितना ज़्यादा काम करेगा उसको ये मिलेगा, ये सम्मान मिलेगा। मतलब कहने का मतलब है इनमें कंपटीशन कराया जाए। कंपटीशन में क्या होता है, वो जी जान लगा देते हैं और आगे बढ़ने का प्रयास करते हैं, ठीक है। और इसी प्रकार से कुछ कर्मचारी चुनौतियों को स्वीकार करने में भी अपना गर्व महसूस करते हैं। उनको लगता है ये चुनौती हमारे सामने है, हम इसको इसका सामना करेंगे और संस्था के लक्ष्य को प्राप्त करने का प्रयास करेंगे। इस प्रकार से प्रतिस्पर्धा और चुनौतियों के द्वारा भी कर्मचारियों को अभिप्रेरित किया जा सकता है। स्वस्थ वातावरण, कार्यस्थल पर वातावरण भी क्या होता है, स्वस्थ होना चाहिए। क्यों? अगर वातावरण अच्छा होगा ना तो कर्मचारी संतुष्ट रहेगा और संतुष्ट कर्मचारी क्या करेगा, मेहनत भी ज़्यादा करेगा, मनोयोग से काम भी करेगा, है ना। और इसके लिए कार्यस्थल पर अच्छी कार्यदशा होनी चाहिए। अच्छी कार्यदशा का मतलब ये होता है अच्छा साफ सुथरी जगह होनी चाहिए काम करने की, और आपके बिजली पानी वगैरह सबकी व्यवस्था अच्छी होनी चाहिए। यानी कहने का मतलब है अच्छा एनवायरनमेंट होना चाहिए ना, जिससे क्या होता है काम में मन लगता है, ठीक है। इस प्रकार से जो है कर्मचारी को स्वस्थ वातावरण प्रदान करके भी हम उसको अभिप्रेरित कर सकते हैं। ये थे आपके अवित्तीय अभिप्रेरणाओं के जो है प्रकार है, उनके बारे में जानकारी। अब अगला टॉपिक आता है अभिप्रेरणा की विचारधाराएँ। अभिप्रेरणा की बहुत सारी विचारधाराएँ हैं, जिसमें मास्लो की है, हर्ज़बर्ग है, मैकग्रेगर है, उर्विक है, मैरी पार्कर है, बहुत सारे विद्वानों की विचारधाराएँ हैं। सबसे पहले हम पढ़ेंगे मास्लो की आवश्यकता क्रम पर आधारित विचारधारा। ये जो वैज्ञानिक है मास्लो, इन्होंने सन उन्नीस में इस विचारधारा का प्रतिपादन किया और ये विचारधारा इस मान्यता पर आधारित होती है कि मनुष्य की जो आवश्यकता होती है ना, वो अनंत होती है और उन अनंत आवश्यकताओं की संतुष्टि के लिए मनुष्य प्रयास करता है, ठीक है ना। और जो व्यक्ति, जिस कर्मचारी की जो आवश्यकता अधूरी है ना, उस अधूरी आवश्यकता को पूरा करने का प्रयास किया जाना चाहिए ताकि वो व्यक्ति, कर्मचारी जो है वो अभिप्रेरित होगा। यानी कहने का मतलब है, जो असंतुष्ट आवश्यकता है, जो संतुष्ट नहीं हुई, जिससे उन आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए अगर प्रयास किया जाए तो व्यक्ति या कर्मचारी जो भी है वो है अभिप्रेरित होगा। इसमें पांच प्रकार की जो है आवश्यकता क्रमबद्धता बताई है। पांच प्रकार की जो आवश्यकताएं होती है उनको क्रम से संतुष्ट करने का प्रयास किया जाना चाहिए ताकि कर्मचारी अभिप्रेरित होगा। सबसे पहली आवश्यकता है शारीरिक आवश्यकता। शारीरिक आवश्यकता मनुष्य की जो है प्राथमिक आवश्यकता होती है ना। तो मनुष्य के जीवन अस्तित्व को बनाए रखने के लिए शारीरिक आवश्यकता का बहुत महत्वपूर्ण स्थान होता है। और शारीरिक आवश्यकताओं में क्या बताया, भोजन, कपड़ा, मकान, है ना, स्वच्छ हवा, धूप वगैरह, ये सारी चीज़ें सारी जो मनुष्य को जीने के लिए आवश्यक है। मनुष्य की ये आवश्यकता अगर पूरी होती तो वो संतुष्ट हो जाता है और वो अभिप्रेरित होता है। दूसरा है सुरक्षात्मक आवश्यकताएं। सुरक्षात्मक आवश्यकताओं की उत्पत्ति शारीरिक आवश्यकता की पूर्ति के पश्चात होती है, यानी कि जब शारीरिक आवश्यकताएं पूरी हो जाती है ना, तब ये दूसरी आवश्यकता जन्म लेती है। अब इसमें देखिए, जब किसी व्यक्ति की शारीरिक आवश्यक, शारीरिक या मानसिक संकट का भय उत्पन्न होता है ना मन के अंदर, भविष्य को लेकर वो असुरक्षित रहता है, तो भविष्य में आर्थिक, शारीरिक, मानसिक संकटों के लिए वो सुरक्षा चाहता है, है ना। देखो, पहले शारीरिक आवश्यकता पूरी होगी, उसके बाद में वो क्या चाहेगा, सुरक्षा चाहेगा कि मेरे भविष्य में अगर कोई घटना घटित हो जाए तो मुझे उससे सुरक्षा चाहिए। उन सुरक्षा के लिए क्या करवाता है, जैसे आपके ये बीमा है, है ना, पेंशन है, ये इसके लिए भविष्य निधि के को सम्मिलित किया जाता है, है ना, पीएफ वगैरह आता है ना इसमें, ये सब भविष्य के लिए होता है, भविष्य की सुरक्षा के लिए होता है, है ना। तो ये दूसरी आवश्यकता उसकी ये होती है। तीसरा है स्नेह या अपनत्व की आवश्यकता है। मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है। सामाजिक प्राणी होने के कारण समाज में भी क्या चाहता है, मान सम्मान प्रतिष्ठा चाहता है और वह अपने जीवन में पारस्परिक स्नेह, प्यार, अपनत्व, मित्रत्व आदि की जो है इच्छा रखता है। जब किसी व्यक्ति में इस प्रकार की आकांक्षा उत्पन्न होती है तो उसकी वो सामाजिक या स्नेह की आवश्यकता है और इस आवश्यकता की उत्पत्ति शारीरिक और सुरक्षात्मक आवश्यकता को उचित स्तर पर संतुष्टि होने के बाद होती है ना। और यदि व्यक्ति की अपनत्व और सामाजिक आवश्यकता की संतुष्टि नहीं होती है तो वह असहयोग और विरोध करने को तत्पर रहता है। कहने का मतलब ये ये तीसरी आवश्यकता ना अपनत्व, यानी कि दो जब पूरी हो जाती है ना तो तीसरी उसमें ये जन्म ले लेती है कि मुझे क्या चाहिए, समाज में जो है मान सम्मान, प्रतिष्ठा, स्नेह वगैरह चाहिए, तो ये इसकी आवश्यकता है, ठीक है। चौथी आवश्यकता है स्वाभिमान या अहंकारी आवश्यकता, ईगो की आवश्यकता। सामाजिक आवश्यकता की संतुष्टि के पश्चात व्यक्ति की ईगो या स्वाभिमान की जो आवश्यकता है उत्पन्न होती है। इस आवश्यकता में क्या होता है, व्यक्ति अपने जो जहाँ कार्य करता है ना वहाँ पद, मान, स्थिति, मान्यता, प्रतिष्ठा, स्वतंत्रता, निर्णय अधिकार आदि की इच्छा करने लगता है। उसको ये चाहिए अब, है ना। इन आवश्यकताओं में व्यक्ति स्वयं को महत्वपूर्ण सिद्ध करना चाहता है। व्यक्ति इनमें से कुछ आवश्यकताएं तो संतुष्ट रहती है, तो संभव है कि कुछ आवश्यकताएं जीवन भर संतुष्ट नहीं होती है, वो चाहता है लेकिन संतुष्ट नहीं होती है। इस प्रकार इस आवश्यकता की पूर्ति के द्वारा विशेष योग्यता और क्षमता रखने वाले व्यक्ति ही कर पाते हैं और सामान्य व्यक्ति की ये आवश्यकता सामान्यतः असंतुष्ट है। जनरल व्यक्ति इस प्रकार की आवश्यकता नहीं नहीं रखते हैं। वो ऐसी आवश्यकता ये जो विशेष सम्मान जिसको चाहिए, योग्यता वाले व्यक्ति है, उनके लिए है ये आवश्यकता जो ईगो की है, है ना। नेक्स्ट है आत्मविकास की आवश्यकता है। मास्लो ने ये अंतिम आवश्यकता की बताई है। आत्मविकास की आवश्यकता का मतलब होता है व्यक्ति की उस आवश्यकता से जिसमें एक व्यक्ति वह बनना चाहता है जो वह बन सकता है, जो उसमें बनने की क्षमता एवं योग्यता है, ठीक है ना। मानव में आत्मविश्वास की आवश्यकता उसके भीतर सृजनशीलता, क्षमता, योग्यता के कारण पैदा होती है। जब व्यक्ति अपने भीतर छिपी हुई शक्तियों को जागृत करके सब कुछ बनना चाहता है जो वह बन सकता है, इस भावना से ये आवश्यकता उत्प्रेरित होती है। यानी दबी हुई आवश्यकता जो उसके अंदर मन में है कि मुझे ये बनना है, है ना, उसकी ये आवश्यकता क्या ये है। तो इसमें जैसे एक उदाहरण बताया इसने मास्लो ने, जैसे एक संगीतकार को संगीतज्ञ बनना चाहता है, एक पेंट पेंटर को पेंटर पेंट करना चाहिए, एक कवि को कविता लिखनी चाहिए। तो इस प्रकार से अगर वो अंतर्गत्वा अगर ये कर लेता है तो वो प्रसन्न हो जाता है, है ना, प्रसन्न होना चाहता है। जो भी एक मनुष्य बन सकता है उसको बनना चाहिए। कहने का मतलब है आत्मविश्वास की आवश्यकता का मतलब यही होता है एक व्यक्ति के मन में जो छिपी हुई आकांक्षा है कि मुझे ये बनना है, है ना, और वो बन जाता है तो वो आवश्यकता उसकी संतुष्ट हो जाएगी, ठीक है ना। ये है पांच आवश्यकताएं। एक चार्ट बता रखा है इसके अंदर। चार्ट में देखिए नीचे शारीरिक, सुरक्षात्मक और सामाजिक, ये निम्न स्तर की आवश्यकता है, और उच्च स्तर की आवश्यकता में अहंकारी आत्म विकास की आवश्यकता है। यानी कि पहले नीचे की ये तीनों आवश्यकताएं जब पूरी होती है तब चौथी और पांचवी आवश्यकताएं जन्म लेती है। इस प्रकार से यह पांच प्रकार की आवश्यकताएं एक मानव में जो होती है। और मास्लो का ही कहना है कि जब एक आवश्यकता की पूर्ति हो जाती है तो वो संतुष्ट हो जाता है और संतुष्ट होने के बाद में उसकी फिर वो अभिप्रेरणा का काम नहीं करेगा। फिर उसकी दूसरी आवश्यकता जन्म लेती है, उसकी पूर्ति के लिए वो प्रयास, उसको प्रयास करना चाहिए। कहने का मतलब है, जब आवश्यकताएँ जन्म लेती है ना दूसरी तो उसको पूरा करने के लिए उसको अभिप्रेरित किया जाना चाहिए, तभी वो संतुष्ट रहेगा। ठीक है, यह है आपके मास्लो की आवश्यकता क्रमबद्धता की जो है विचारधारा। समझ में आई होगी। और नेक्स्ट टॉपिक नेक्स्ट वीडियो में। Okay, take care, bye.